नमस्कार जोहार, मैं पायल त्रिवेदी और आप देख रहे हैं news jharkhand. समय हो चला है झारखंड की खबरों को जानने का और उनसे अपडेट होने का। तो चलिए जानते हैं झारखंड की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल news jharkhand को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।
बाबूलाल मरांडी Hemant Soren पर हुए हमलावर, कहा भगवान के घर देर है अंधेर नहीं। BJP प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने Hemant Soren पर निशाना साधा है। श्री मरांडी ने सोशल मीडिया पोस्ट में कहा है कि भगवान के घर देर है अंधेर नहीं। उठो साथियों, उठो भाइयों, परिवर्तन करना होगा। रोटी बेटी माटी खातिर अब हमको लड़ना होगा। हेमंत सरकार के झूठ और फरेब की राजनीति के चलते युवाओं का भविष्य बर्बाद हो रहा है, लेकिन इसके बाद भी नौकरी के नाम पर राजस्थान, बिहार, उत्तर प्रदेश जैसे राज्यों के छात्रों को नियुक्ति देकर झारखंड के छात्रों को ठगा जा रहा है। बाबूलाल ने आगे लिखा है कि छात्रों द्वारा पेपर लीक का लाख विरोध करने पर भी रिजल्ट जारी कर अपने और अपने संबंधियों को नौकरियों में भरा जा रहा है, सीटों को बेचा जा रहा है। ऐसे में छात्रों का भविष्य अधर में लटका हुआ है। हेमंत सरकार की युवा विरोधी मानसिकता को प्रदेश का हर युवा जान चुका है। आगामी चुनाव में सारे वादों का हिसाब लेने के लिए युवा तैयार है। AJSU ने जारी की उम्मीदवारों की तीसरी सूची, यशोदा देवी को डुमरी से मिला टिकट। सुदेश महतो की पार्टी AJSU ने भी अपने तीसरे उम्मीदवारों की सूची जारी कर दी है। पार्टी ने डुमरी विधानसभा क्षेत्र से यशोदा देवी को टिकट दिया है, जो झारखंड आंदोलनकारी नेता दिवंगत दामोदर महतो की पत्नी है। यहां इनका मुकाबला झामुमो उम्मीदवार बेबी देवी और जेएलकेएम के युवा नेता जयराम महतो से होगा। NDA गठबंधन में सीट शेयरिंग में AJSU को 10 सीटें मिली है, जिसमें गिरिडीह जिले के डुमरी सीट आजसू पार्टी के पाले में आई है। इस सीट पर आजसू पार्टी के तीन नेता दुर्योधन महतो, यशोदा देवी और बैजनाथ महतो ने अपनी दावेदारी पेश की थी, लेकिन पार्टी ने इन तीनों में से यशोदा देवी को मैदान में उतारा है। झारखंड में दिवाली तक रहेगा साइक्लोन दाना का असर, रांची समेत कई जिलों में बारिश की संभावना। 31 अक्टूबर से राज्य में बढ़ेगी ठंड। झारखंड में साइक्लोन दाना का असर अब धीरे धीरे कम होने लगा है। अगले 12 घंटे में तूफान पूरी तरीके से कमजोर पड़ जाएगा। हालांकि प्रदेश में 31 अक्टूबर यानी दिवाली तक बादल छाए रहेंगे। इस दौरान रांची समेत कई जिलों में बारिश की संभावना है। साइक्लोन का सबसे ज्यादा असर संथाल परगना वाले इलाके में देखने को मिल रहा है। संथाल परगना के महेशपुर में 76 मिलीमीटर, पाकुड़िया में 50 मिलीमीटर, मैथन में 48 मिलीमीटर और पंचेत में 40 मिलीमीटर के करीब बारिश हुई। राजधानी सहित अन्य जिलों में दिन भर बादल छाए रहे, बूंदाबांदी होती रही। राजधानी रांची की बात करें तो 29 अक्टूबर को मौसम साफ रहेगा, लेकिन इसके बाद अगले दो दिन तेज बारिश का पूर्वानुमान है। इस दौरान 10 से 20 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा भी चलेगी। 31 अक्टूबर के बाद मौसम साफ रहेगा, जिसकी वजह से ठंड बढ़ने की उम्मीद है। आज पूरे राज्य में एक सामान्य हल्की और मध्यम दर्जे की बारिश देखी गई। पूरे राज्य में लगभग 25% तक बारिश हुई। दोपहर में आसमान में बादल छाए रहे और छिटपुट बारिश भी हुई। आसमान के साफ होते ही और ठंडी हवा चलेगी, जिस कारण कनकनी बढ़ेगी।
वीडियो मामले में एफआईआर के बाद सीता सोरेन पर 100 करोड़ का मानहानि मुकदमा भी करेगी कांग्रेस। मंत्री इरफान अंसारी का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसे लेकर BJP की ओर से कहा जा रहा है कि इरफान अंसारी ने सीता सोरेन पर अभद्र टिप्पणी की है। अब यह मामला तूल पकड़ता जा रहा है। इरफान अंसारी की तरफ से कहा जा रहा है कि यह वीडियो भाजपा की तरफ से तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है। वहीं इस मामले में इरफान अंसारी की तरफ से केस भी दर्ज कराया गया है। इस विषय में डॉक्टर इरफान अंसारी द्वारा कोर्ट में 100 करोड़ रुपए का मानहानि का दावा करने की भी प्रक्रिया की जा रही है। जो आवेदन जिला कांग्रेस कमेटी जामताड़ा कार्यकारी अध्यक्ष विजय कुमार की दुबे की तरफ से दिया गया है, उसमें लिखा गया है कि यह कृत्य चुनाव आचार संहिता के खिलाफ होने के साथ साथ मानहानि का भी एक गंभीर मामला है। मामले में तत्काल संज्ञान लेते हुए वीडियो की सत्यता को जांच कराते हुए भाजपा प्रत्याशी सीता सोरेन और अन्य संबंधित व्यक्तियों के खिलाफ उचित कार्रवाई की जाए। झारखंड में दिवाली के बाद होगी प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह की चुनावी सभा। झारखंड में विधानसभा चुनाव को लेकर राजनीतिक माहौल गर्म है। झारखंड भाजपा तैयारी में जुट गई है। भाजपा की ओर से प्रधानमंत्री की छह चुनावी सभा कराने का प्रस्ताव तैयार किया है। पार्टी की ओर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत स्टार प्रचारकों से चुनावी सभा को लेकर एक नवंबर से लेकर 10 नवंबर के बीच का समय मांगा है। ऐसे में भाजपा के स्टार प्रचारक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा की चुनावी सभा दीपावली के बाद होगी। पीएम मोदी और अमित शाह इस दौरान बेरोजगारी, भ्रष्टाचार और बांग्लादेशी घुसपैठ जैसे तमाम मुद्दों पर सरकार को घेर सकते हैं। इसके अलावा पेपर लीक का मुद्दा भी चुनावी मुद्दा बनेगा। अनाथ व दिव्यांगों के लिए खुशखबरी, हर साल मिलेंगे 10 लाख रुपए, जाने योग्यता। झारखंड में सभी वर्ग के अनाथ व दिव्यांग विद्यार्थियों की पढ़ाई के लिए वाल्मीकि छात्रवृत्ति योजना लागू की गई है। इसके तहत विद्यार्थियों को पाठ्यक्रम अवधि के दौरान प्रत्येक शैक्षणिक वर्ष के लिए ट्यूशन फी का भुगतान किया जाएगा। ट्यूशन फी की अधिकतम सीमा 10 लाख रुपए प्रतिवर्ष होगी। यदि ट्यूशन फी 10 लाख रुपए से अधिक होगी तो शेष ट्यूशन की फी का वहन विद्यार्थी स्वयं करेंगे। झारखंड के उच्च व तकनीकी शिक्षा विभाग द्वारा जारी अधिसूचना के मुताबिक सभी विद्यार्थी को पाठ्यक्रम की पूरी अवधि के दौरान किसी भी उच्च शिक्षण संस्थान में नामांकित होने पर चार हजार रुपये प्रतिमाह सहायता राशि प्रदान की जाएगी। महीने के मध्य में कक्षाएं आरंभ होने या कक्षाएं समाप्त होने की स्थिति में भी उस माह के लिए चार हजार रुपये की सहायता राशि प्रदान की जाएगी। छठ पूजा में झारखंड बिहार जाने वालों के लिए खुशखबरी, रेलवे ने स्पेशल ट्रेनों की दी सौगात। पूर्व रेलवे की ओर से दीपावली और छठ पर्व को लेकर कई स्पेशल ट्रेन चलाने का निर्णय लिया है। इसमें छठ पर्व के लिए आसनसोल और कटिहार के बीच स्पेशल ट्रेन चलेगी। छठ पूजा के दौरान आसनसोल और नौतनवा के बीच ट्रेन चलेगी, जबकि दिवाली और छठ पर्व के दौरान हावड़ा और जम्मू तवी के बीच स्पेशल ट्रेनें चलेगी, ताकि दीपावली और छठ पर्व में यात्री अपने घर पहुंच सके।
पीएम मोदी ने बिरसा मुंडा को याद कर दे दिया झारखंड के लिए बड़ा संदेश। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज 27 अक्टूबर को रेडियो कार्यक्रम मन की बात के जरिए देशवासियों को संबोधित किया। इस कार्यक्रम के जरिए पीएम मोदी अलग अलग मुद्दों पर देशवासियों से बात करते हैं। मन की बात का यह 115वां एपिसोड है। पीएम मोदी ने आज के एपिसोड में दो महानायकों सरदार पटेल और बिरसा मुंडा पर चर्चा की। पीएम ने धरती आबा बिरसा मुंडा को याद करते हुए झारखंड को बड़ा संदेश भी दिया। मन की बात कार्यक्रम की शुरुआत में पीएम मोदी ने दीपावली की शुभकामनाओं के साथ वोकल फॉर लोकल को बढ़ावा देने की बात कही। इस दौरान उन्होंने अपने हालिया विदेश दौरे पर भी चर्चा की। कई मुद्दों पर अपने विचार साझा करने के साथ ही उन्होंने कहा कि भारत में हर युग में नई चुनौती आई है और हमने चुनौतियों का सामना किया है और उसे पार भी किया है। इस दौरान उन्होंने देश को दो क्रांतिकारी बिरसा मुंडा और सरदार पटेल को भी याद किया। मन की बात के 115वें एपिसोड में पीएम मोदी ने कहा कि मैं दो ऐसे महानायकों की चर्चा करूंगा जिनमें साहस और दूरदर्शिता थी। देश ने उनकी 150वीं जयंती मनाने का फैसला किया है। 31 अक्टूबर से सरदार पटेल की 150वीं जयंती वर्ष की शुरुआत होगी। इसके बाद 15 नवंबर से भगवान बिरसा मुंडा की 150वीं जयंती वर्ष की शुरुआत होगी। इन दोनों महापुरुषों के सामने अलग अलग चुनौतियां थी, लेकिन उनका विजन एक ही था, देश की एकता। अमन साहू गैंग के सदस्य मयंक सिंह ने दी सांसद पप्पू यादव को धमकी। झारखंड में कुख्यात गैंगस्टर अमन साहू के गैंग के सदस्य मयंक सिंह ने सांसद पप्पू यादव को धमकी दी है। यह धमकी सोशल मीडिया के जरिए दी गई है। मयंक सिंह नाम के फेसबुक अकाउंट से 26 अक्टूबर को एक पोस्ट किया गया है। इस पोस्ट में लिखा है कि जैसे कि कुछ समाचार पत्रों के माध्यम से जानकारी प्राप्त हुई है कि बीते दिनों बिहार के पूर्णिया से निर्दलीय सांसद पप्पू यादव के द्वारा लॉरेंस बिश्नोई भाई के बारे में उल्टा पुल्टा बयान दिया गया था। मैं पप्पू यादव को स्पष्ट रूप से कहना चाहता हूं कि पप्पू यादव, तुम अपने औकात से रहकर चुपचाप राजनीति करने में ध्यान दो। ज्यादा इधर उधर तीन पाँच करके टीआरपी कमाने के चक्कर में मत पड़ो, वरना रेस्ट इन पीस कर देंगे। वैसे तो झारखंड में कई आपराधिक गिरोह सक्रिय है, लेकिन इन दिनों अमन साहू गिरोह का आतंक कुछ ज्यादा ही बढ़ गया है। विशेष रूप से यह गिरोह लातेहार, चतरा, रामगढ़, हजारीबाग और रांची के कोयलांचल क्षेत्र में सक्रिय है। विधानसभा आम चुनाव, आवश्यक ड्यूटी में लगे 16 विभाग के कर्मियों को मिलेगी पोस्टल बैलेट की सुविधा। आवश्यक ड्यूटी में लगे अधिकारी कर्मियों को झारखंड विधानसभा आम चुनाव 2024 में पोस्टल बैलेट से मतदान करने की सुविधा मिलेगी। निर्वाचन आयोग ने इस संबंध में अधिसूचना जारी की है और मतदान के लिए चुनाव ड्यूटी में लगे कर्मियों को डाक पत्र के माध्यम से मतदान कराने का निर्देश भी सभी जिला निर्वाचन पदाधिकारियों को दिया है। इनमें रेलवे परिवहन में लगे कर्मियों, वैसे मीडिया कर्मी जिन्हें चुनाव आयोग की ओर से मतदान कवरेज के लिए पास निर्गत किया गया हो, बिजली विभाग, BSNL, post and telegram, Doordarshan, Akashvani, state milk and union milk cooperative society, स्वास्थ्य विभाग, एविएशन, अग्निमिशन सेवा, traffic police, ambulance, jail, airport प्राधिकरण, पीआईबी से जुड़े अधिकारी व कर्मी डाक पत्र के माध्यम से मतदान कर सकेंगे।
रांची के धुरवा डैम में मिली युवती की लाश, पॉकेट में मिला आधार कार्ड, लिखा है ये नाम। रांची के धुरवा डैम में आज रविवार सुबह एक युवती का शव बरामद हुआ है। मिली जानकारी के अनुसार स्थानीय लोगों ने शव को पानी में तैरते हुए देखा था। इसके बाद पुलिस को इसकी सूचना दी गई। पुलिस मौके पर पहुँची और स्थानीय गोताखोरों की मदद से शव को पानी से बाहर निकाला। युवती की जींस की पॉकेट से आधार कार्ड मिला है। आधार कार्ड के मुताबिक युवती का नाम रेशमा परवीन है। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। साथ ही पुलिस युवती के परिजनों से संपर्क करने की कोशिश कर रही है। जांच के बाद ही मौत के कारणों का पता चल पाएगा। पुलिस जांच में जुटी है। रांची से इलाहाबाद जा रही बस हुई औरंगाबाद में दुर्घटनाग्रस्त। हादसे में एक की मौत, नौ घायल। बिहार के औरंगाबाद जिले में रांची से इलाहाबाद जा रही एक बस रविवार अहले सुबह करीब पाँच बजे एनएच 19 पर दुर्घटनाग्रस्त हो गई। घटना जिले के मदनपुर थाना क्षेत्र के ताराडीह गांव के पास की है, जहां एक यात्री बस ने पीछे से ट्रक में टक्कर मार दी। इस हादसे में बस पर सवार लगभग नौ लोग घायल हो गए, जबकि एक की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। मृतक बस में सह चालक था और उसकी पहचान यूपी के प्रयागराज के बजहा मिश्रण घीसापुर निवासी रंगलाल के इकतीस वर्षीय पुत्र सूरज कुमार के रूप में की गई है। इस सड़क हादसे में करीब नौ यात्री घायल हो गए हैं। सभी घायल अलग अलग राज्यों के बताए जा रहे हैं। इनमें झारखंड की राजधानी रांची के हरमू रोड निवासी रामनिवास, मध्य प्रदेश के रीवा जिले के चाकघाट निवासी पल्लवी पांडे सहित अन्य राज्यों के लोग भी शामिल हैं। चलती कार में किया लड़की का रेप, नाम बदलकर की थी पीड़िता से दोस्ती। झारखंड के गढ़वा जिले में एक शर्मसार करने वाली घटना सामने आई है। यहाँ के रंका थाना क्षेत्र के गढ़वा अंबिकापुर एनएच तीन पर गुलेरिया ढोंडा के पास शनिवार सुबह चलती कार में एक लड़की के साथ रेप किया गया। पीड़िता के नाना ने थाने में शिकायत दर्ज कराई है। पुलिस ने दो आरोपी को भी गिरफ्तार कर लिया है। मिली जानकारी के अनुसार पीड़िता बिहार के औरंगाबाद जिले के कुटुंबा थाना क्षेत्र के एक गांव में रहती थी। औरंगाबाद जिले के सारी संडा गांव के रहने वाले आरोपी मोहम्मद शाहरुख ने खुद को सोनू बताकर पीड़िता से जान पहचान बढ़ाई थी। इसके बाद वह पीड़िता को परेशान करने लगा। आरोपी से परेशान होकर पीड़िता के परिजनों ने उसे अपने नाना के पास गढ़वा के रंका भेज दिया। यहाँ पीड़िता एक साल से रह रही थी। वह ग्यारहवीं कक्षा में पढ़ाई करती थी। शनिवार सुबह को शाहरुख ने पीड़िता को फोन कर मिलने बुलाया। इसके बाद पीड़िता कोचिंग के लिए निकली, लेकिन आरोपी ने उसे कार में बैठा लिया और गुलेरिया ढोंडा के पास चलती कार में उसका रेप किया। लड़की के देर तक घर न लौटने पर परिजनों ने उसकी तलाश शुरू की। गुलेरिया ढूंढा के पास सड़क किनारे खड़ी एक काली कार में उन्हें एक लड़की अस्त व्यस्त हालत में मिली। इसके बाद पुलिस को सूचना दी गई। सूचना मिलने पर ही पुलिस ने कार्रवाई की और मुख्य आरोपी शाहरुख तथा कार चालक तौकीर अंसारी उर्फ फरहान को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। पुलिस मामले की जांच कर रही है।
झारखण्ड vidhansabha chunav में 14,705 होमगार्ड जवानों की प्रतिनियुक्ति के लिए गृह विभाग ने दी स्वीकृति। झारखण्ड vidhansabha chunav में 14,705 होमगार्ड जवानों की प्रतिनियुक्ति होगी। प्रतिनियुक्ति 16 दिनों के लिए होगी। इसे लेकर गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग के द्वारा स्वीकृति प्रदान की गई है। बता दें कि इससे पहले आईजी अभियान ने होमगार्ड डीजी को पत्र लिखकर अनुरोध किया था कि विधानसभा चुनाव को शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न करने के लिए काफी अधिक संख्या में बलों की प्रतिनियुक्ति की आवश्यकता होगी। झारखंड के सभी जिलों में उपलब्ध कुल इक्कीस हजार सात होमगार्ड के जवानों में से सत्तर प्रतिशत यानी चौदह हजार सात सौ पाँच होमगार्ड को चुनाव ड्यूटी में प्रतिनियुक्त किया जाना आवश्यक प्रतीत हो रहा है। चाईबासा में विधानसभा चुनाव को लेकर की गई समीक्षा बैठक, दिए गए निर्देश। चाईबासा में आगामी विधानसभा चुनाव को शांतिपूर्ण और निष्पक्ष बनाने के लिए 26 अक्टूबर की रात एक समीक्षा बैठक आयोजित की गई। यह बैठक चाईबासा के पुलिस अधीक्षक कार्यालय के सभागार में की गई। बैठक में रांची प्रक्षेत्र के आईजी अखिलेश कुमार झा ने अध्यक्षता की। इस बैठक में चुनाव के दौरान सुरक्षा और निगरानी के लिए जिले में अंतर्राज्यीय और अंतर जिला चेक पोस्ट, थाना के चेकिंग पॉइंट, एसएसटी और एफएसटी टीमों की तैनाती पर चर्चा की गई। इसके साथ ही नकद राशि, अवैध शराब, नशीले पदार्थ, मुफ्त उपहार और कीमती धातुओं की जब्ती तथा निरोधात्मक कार्रवाई के उपायों की भी समीक्षा की गई। बैठक में चुनावी सुरक्षा के सभी पहलुओं पर गहन चर्चा की गई और अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए। दिवाली से पहले कोल इंडिया के मजदूरों के लिए खुशखबरी, खाते में आएंगे बोनस के पैसे। कोल इंडिया प्रबंधन ने दिवाली से पहले ठेका मजदूरों को बोनस का तोहफा दिया है। ठेका कर्मियों के बोनस पर कोल इंडिया बोर्ड ने अपनी मुहर लगा दी है। इसके मुताबिक ठेका मजदूरों को सालाना आठ दशमलव तीन तीन प्रतिशत बोनस का भुगतान किया जाएगा। इससे बीसीसीएल, ईसीएल व सीसीएल समेत कोल इंडिया व अन्य सभी अनुषंगी कोल कंपनियों में कार्यरत करीब नब्बे हजार ठेका कर्मी लाभान्वित होंगे। शनिवार को कोल इंडिया के महाप्रबंधक कार्मिक गौतम बनर्जी के हस्ताक्षर से अधिसूचना जारी कर दी गई है। अधिसूचना के मुताबिक कोल इंडिया निदेशक मंडल की 25 अक्टूबर को आयोजित अपनी चार सौ इकहत्तरवीं बैठक में खनन गतिविधियों में लगे ठेकेदार मजदूरों के लिए प्रदर्शन में जुड़ी प्रोत्साहन योजना को मंजूरी दे दी है। प्रत्येक वर्ष दिवाली से पहले पात्र ठेकेदारों के कर्मियों को बोनस का भुगतान किया जाएगा। बोनस ऐसे ठेका कर्मियों को मिलेगा जिनका वेतन मजदूरी इक्कीस हजार रुपये प्रति माह से अधिक है। अधिसूचना के मुताबिक वित्तीय वर्ष में न्यूनतम तीस दिन काम करने वाला ठेका कर्मी ही बोनस राशि भुगतान के लिए पात्र होंगे। वहीं मौजूदा समय में चल रहे अनुबंधों के ठेकेदार खनन गतिविधियों में लगे अपने मजदूरों को बोनस का भुगतान करेंगे।
जयराम महतो के ऐलान से कांग्रेस BJP की बड़ी टेंशन, डुमरी बेरमो में त्रिकोणीय हुआ मुकाबला। झारखंड लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा के प्रमुख जयराम महतो डुमरी के साथ बेरमो से भी चुनाव लड़ेंगे। जयराम की दो सीटों से दावेदारी ने NDA और इंडिया गठबंधन की टेंशन बढ़ा दी है। इसका मूल कारण है कि इस साल हुए लोकसभा चुनाव में जयराम महतो का बेहतर प्रदर्शन। डुमरी और बेरमो विधानसभा क्षेत्र गिरिडीह लोकसभा क्षेत्र में आते हैं। गिरिडीह लोकसभा सीट के परिणाम बताते हैं कि पहली बार मैदान में उतरे जयराम महतो बेरमो में तिरपन हजार तीन सौ तिरानवे मत लाकर यहां तीसरे नंबर पर रहे थे। वहीं डुमरी में उन्हें सर्वाधिक वोट मिले थे। ध्यान देने वाली बात यह है कि उपचुनाव समेत पांच विधानसभा चुनावों में कांग्रेस के हिस्से रही बेरमो सीट से इंडिया गठबंधन से समर्थित झामुमो उम्मीदवार मथुरा महतो को लोकसभा चुनाव में जयराम से महज पाँच हजार सात सौ नब्बे वोट ही ज्यादा मिले थे। डुमरी सीट की बात करें तो झामुमो ने बीते उपचुनाव की विजेता बेबी देवी को यहां इस बार प्रत्याशी बनाया है। रांची के होटल अर्श में दो जुआरी गिरफ्तार। शहर के कोतवाली थाना क्षेत्र के कचहरी चौक स्थित होटल अर्श में जुआ खेलने की सूचना पर शनिवार देर रात पुलिस ने छापेमारी की। इस दौरान पुलिस ने एक बिल्डर रमेश शर्मा और जुआ खिलाने वाला मनोज पंडित को गिरफ्तार किया है। साथ ही मौके से ताश के पत्ते, शराब और एक दशमलव सात जीरो लाख रुपए, गाना बजाने वाला बॉक्स भी बरामद किए हैं। जुआ खेलने वाले लोगों ने होटल अर्श के तीसरे फ्लोर पर कमरे में लगे सीसीटीवी को टिश्यू पेपर से ढक दिया था। इसके बाद जुआ का संचालन हो रहा था। इसी क्रम में कोतवाली डीएसपी प्रकाश को इसकी सूचना मिली। वह मौके पर छापेमारी के लिए पहुंच गए। हालांकि पुलिस को देखते हुए कुछ लोग मौके से फरार हो गए। दो लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। एसएसपी चंदन कुमार सिन्हा के निर्देश पर कोतवाली डीएसपी प्रकाश सोय के नेतृत्व में पुलिस की टीम ने होटल में छापेमारी की। किडनी रोगियों के लिए बड़ी राहत, इस अस्पताल में अब पाँच सौ रुपये में करा सकेंगे डायलिसिस। किडनी रोगियों के लिए वैसे तो आमतौर पर दो हज़ार रुपये से चार हज़ार रुपये डायलिसिस करवाने में खर्च हो जाता है, लेकिन डायलिसिस करवाने वाले मरीजों के लिए बड़ी राहत मिलने वाली है। राजधानी रांची के अपर बाजार स्थित नागरमल मोदी सेवा सदन में मरीज अब मात्र पाँच सौ रुपये में डायलिसिस करा सकेंगे। कोल इंडिया के पूर्व चेयरमैन प्रमोद अग्रवाल ने नागरमल मोदी सेवा सदन में भ्रमण किया। हृदय विभाग में मिल रही सुविधा की जानकारी ली। वरीय उपाध्यक्ष पुनीत पोद्दार और डॉक्टर विनय कुमार सिंह ने हृदय विभाग की उपलब्धियों से अवगत कराया। पूर्व अध्यक्ष अजय मारू ने कहा कि सेवा सदन के अच्छे कार्यों में कभी धन की कमी नहीं होती है। कोल इंडिया के सहयोग से हृदय विभाग शुरू किया गया है। शीघ्र ही पाँच सौ रुपये में डायलिसिस की सुविधा दी जाएगी। ट्रांसपोर्ट नगर फेज टू के निर्माण के लिए जमीन की मापी शुरू, जल्द होगा निर्माण कार्य। ट्रांसपोर्ट नगर फेज टू के निर्माण के लिए जमीन की मापी प्रारंभ हो गई है। जुडको के अमीन द्वारा सुकरहुटू में चिन्हित जमीन की मापी की जा रही है। जल्द ही जमीन की रिपोर्ट के बाद इस पर निर्माण कार्य शुरू होगा। तीन अक्टूबर को ही मुख्यमंत्री Hemant Soren ने ट्रांसपोर्ट नगर फेज एक के उद्घाटन के साथ ही फेज दो के निर्माण के लिए शिलान्यास किया था। फेज दो का निर्माण करीब नौ दशमलव एक दो एकड़ क्षेत्र में फैला होगा। योजना की लागत सत्तावन दशमलव आठ दो करोड़ रुपए में इसका निर्माण कार्य कराया जाना है।
18 माह में निर्माण की अवधि रखी गई है। ट्रांसपोर्ट नगर फेज दो में 14 मीटर लंबाई वाले भारी वाहनों की पार्किंग क्षमता दो सौ छप्पन रखी गई है। बता दें कि फेज वन में 400 से अधिक वाहनों के पड़ाव की क्षमता है। इसके अलावा जी प्लस थ्री इंटीग्रेटेड बिल्डिंग वाहनों के रखरखाव एवं मरम्मत के लिए सर्विस स्टेशन बनाया जाएगा। चालक एवं उपचालकों के विश्राम के लिए चौरासी बेड की ड्रोमेट्री व फूड प्लाजा भी होगा। परसुडीह पुलिस ने छोटा गोविंदपुरा के पास निर्माणाधीन फ्लैट में छापेमारी कर डकैती की योजना बना रहे पाँच लोगों को किया गिरफ्तार। परसुडीह पुलिस ने छोटा गोविंदपुर के पास निर्माणाधीन फ्लैट में छापेमारी कर डकैती की योजना बना रहे पाँच लोगों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आरोपियों में रेलवे कॉलोनी निवासी सुजल गोप, सुभाष नगर निवासी दिनेश पात्रो उर्फ शुरू बाबू, पूर्णाडीह निवासी राकेश पाल उर्फ सोना भगत, काली मंदिर रेलवे क्रॉसिंग के पास रहने वाले सनूप गोप और जादूगोड़ा निवासी असीम दास शामिल है। आरोपियों के पास से पुलिस ने एक देसी कट्टा और गोली बरामद किया है। शनिवार को मामले की जानकारी देते हुए DSP law and order Tauqir Alam ने बताया कि पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि छोटा गोविंदपुर के पास स्थित एक निर्माणाधीन भवन में कुछ लोग जमा हुए हैं, जो किसी अप्रिय घटना को अंजाम देने की योजना बना रहे हैं। सूचना पर टीम का गठन कर छापेमारी करते हुए सभी को गिरफ्तार कर लिया गया है। डीएसपी ने बताया कि पुलिस को देख मौके से दो लोग फरार हो गए, जबकि पाँच लोगों को पकड़ लिया गया है। पुलिस को देख सुजल गोप ने अपने पास रखे हथियार को छिपा दिया। तलाशी के क्रम में उसके पास से हथियार बरामद किया गया। पूछताछ में सभी ने बताया कि लोग एकजुट होकर डकैती करने की योजना बना रहे थे। उन्होंने पूर्व में कुछ लोगों से रंगदारी की मांग की है। डीएसपी ने बताया कि सुजल और दिनेश के खिलाफ पूर्व में भी कई आपराधिक इतिहास रहा। फिलहाल पुलिस मामले में फरार अन्य लोगों की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी कर रही है। झोला में रखकर हथियार बेचने की थी तैयारी, पुलिस ने दबोचा। चैनपुर थाना पुलिस ने कार्रवाई करते हुए हथियार के साथ एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आरोपी के पास से देसी कट्टा और एक पिस्तौल बरामद की है। पुलिस के अनुसार चैनपुर थाना अंतर्गत शाहपुर इलाके में कोयल नदी के किनारे एक व्यक्ति थैले में हथियार लेकर घूम रहा था और किसी वारदात को अंजाम देने की फिराक में था। सूचना के आधार पर चैनपुर थाना पुलिस छापेमारी की। इस छापेमारी में रियाजुद्दीन नाम के व्यक्ति के पास से हथियार बरामद किए गए हैं। चैनपुर थाना प्रभारी श्रीराम शर्मा ने बताया कि बरामद हथियार के बारे में छानबीन की जा रही है। आरोपी को गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। गिरफ्तार आरोपी रियाजुद्दीन अंसारी पलामू के चैनपुर थाना क्षेत्र के लालगंज का रहने वाला है। पुलिस ने बताया कि गिरफ्तार आरोपी हथियार को बेचने वाला था, जिसका इस्तेमाल किसी घटना में हो सकता था।
तो यह थी झारखंड की टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की और भी तमाम खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल newsjharkhand को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।